आज के वीडियो में हम लेट्रोजोल टैबलेट के कुछ सवालों के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे और सब कमेंट्स को हम विस्तार में जानकारी नहीं दे सकते। इसी के लिए हम एक डिटेल में वीडियो लेके आए हैं ताकि आप इस वीडियो को देखें और समझें, ठीक है। सबसे पहला सवाल आता है लोगों का कि लेट्रोजोल टैबलेट हमको कौन से दिन पे लेना चाहिए। बहुत सारी महिलाएं कमेंट्स करती है कि मेरा तो पांचवा दिन है तो क्या मैं लेट्रोजोल ले लूं, मेरा तो सातवां दिन है, मेरा तो पीरियड का दसवां दिन है तो क्या मैं लेट्रोजोल टैबलेट ले लूं, काम करेगी? तो मैं उन महिलाओं को यही कहना चाहूंगी कि देखिए, ये टेबलेट आपको अपनी मर्जी से नहीं लेना है, ठीक है। आप डॉक्टर के पास जा रहे हो, डॉक्टर से कंसल्ट कर रहे हो, तो उधर डॉक्टर आपको दूसरे दिन पे लेने को बोल सकते हैं, तीसरे दिन पे लेने को बोल सकते हैं, या कोई कोई डॉक्टर पीरियड के पांचवें दिन से भी चालू करवाते हैं, ठीक है। पर जैसे कि मैं स्पेशली मेरे पेशेंट को पीरियड के दूसरे दिन से लेने की सलाह देती हूँ। अगर हम पीरियड के दूसरे दिन से लेंगे तो हमको रिजल्ट बहुत अच्छे मिलते हैं, ठीक है। पहला डाउट आपका क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो कोई भी ये ना बोले कि मेरा तो सातवां दिन चल रहा तो क्या मैं लेट्रोजोल ले लूं, मुझे अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो आपको कंसीव करने के लिए लेना है, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं कि कंसीव कर लूं मैं और इसी महीने आ, मैं पॉजिटिव आ जाऊं, यानी कि प्रेगनेंसी हो जाए, तो कोशिश करें कि पीरियड के दूसरे दिन से ही आपको लेना है, बीच में इसको स्टार्ट नहीं करना है, ओके। दूसरा सवाल आता है कि मैं कितनी मात्रा में लेट्रोजोल टैबलेट ले सकती हूँ, ठीक है। अगर आप चार छः महीने से ट्राई कर रहे थे, नेचुरली ट्राई कर रहे थे और कंसीव नहीं हो रहा और आप डॉक्टर के पास गए हो, तो डॉक्टर पहली बार में आपको 2.5 यानी कि ढाई एम जी से स्टार्ट करते हैं। एक महीना देखा ट्राई करके आपको पहली बार में हो सकता है डॉक्टर ओनली पांच टेबलेट दे पीरियड के दूसरे दिन से लेने के लिए 2.5 एम जी की। तो पहली बार में पेशेंट के लिए उतनी सफिशिएंट होती है। अगर आपको इस मंथ कंसीव नहीं होता तो अगले मंथ डॉक्टर आपको पाँच एम जी की टैबलेट भी दे सकते हैं, यानी कि ढाई एम जी की एक सुबह एक शाम को भी दे सकते हैं, ठीक है। तो कितनी मात्रा में लेना है ये डोज आपके डॉक्टर डिसाइड करेंगे, आपको नहीं करना है, ओके। तीसरा सवाल आता है कि क्या मैं पांच टेबलेट से ज्यादा नहीं ले सकती हूँ, मैं दस टेबलेट नहीं ले सकती, पंद्रह नहीं ले सकती? जी बिल्कुल आप नहीं ले सकते हो। अगर दस टेबलेट आपको डॉक्टर ने दी है तो आप ले सकते हो, बाकी पंद्रह टेबलेट या बीस टेबलेट या तीस टेबलेट लेने का इसमें कोई रोल नहीं होता है, ओके।
अब हम देखते हैं कि मैं कितने महीने तक इसको कंटिन्यू ले सकती हूँ, दो महीने ले सकती हूँ, चार महीने या छः महीने, ठीक है। तो कम से कम आप थ्री साइकिल तक यानी कि तीन महीने तक कंटिन्यू इसको ले सकते हैं। आपको छः से सात महीने तक लगातार नहीं लेना है। अगर पहले तीन महीने में आप लोगों को लेट्रोजोल दी और तीन महीने तक जैसे जैसे डॉक्टर ने जब जब बोला आप लोगों ने रिलेशन बनाया और अगर उसमें प्रेगनेंसी नहीं रुकी तो कम से कम एक से दो महीने का आपको गैप देना है। फिर से आप दो महीने बाद डॉक्टर की सलाह से फिर से आप लेट्रोजोल तीन महीने के लिए स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में कुछ महिलाओं के कमेंट्स आए थे कि मैडम लेट्रोजोल लेने के बाद में क्या हमारे अंडे जल्दी जल्दी खत्म होते हैं? तो हाँ, ये बात काफ़ी हद तक सही है कि जैसे हमारा जो नेचुरली ओवुलेशन होता है उसमें हमारे एक दो एग रिलीज होते हैं ओनली, पर लेट्रोजोल लेने के बाद में एक ज़्यादा क्वांटिटी में रिलीज होते हैं, यानी कि चार पाँच सात आठ भी हो सकते हैं, जिसमें जो मैच्योर एग होता है हमारा डोमिनेट फॉलिकल्स होता है वो एक ही मैच्योर होता है, कभी-कभी दो भी मैच्योर हो जाते हैं, ठीक है। तो नॉर्मल सी बात है कि आ, हम जो लेट्रोजोल टैबलेट दे रहे हैं वो ओवुलेशन को स्टिमुलेट करने के लिए दे रहे हैं कि कई महिलाओं को जैसे एग नहीं निकलता है टाइम पे, ओवुलेशन नहीं होता है, तो उसी के लिए हम ये लेट्रोजोल टैबलेट दे रहे हैं ताकि अंडा जल्दी से निकले, अच्छी क्वालिटी का हो, टाइम से रप्चर हो जाए, तो हम इसी मंथ कंसीव हो जाए। तो इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि तीन महीने से ज़्यादा आपको लेट्रोजोल टैबलेट कंटिन्यू नहीं लेना है लंबे टाइम तक। इसके बाद में सवाल आता है कि मैंने इस मंथ लेट्रोजोल टैबलेट ली, क्या मैं हंड्रेड परसेंट इसी मंथ प्रेग्नेंट हो जाऊंगी? तो देखिए, ये ना कोई आपके हाथ में है, ना ही कोई मेरे हाथ में है, ना ही जो डॉक्टर आपको दवाई दे रहा उसके हाथ में है। कभी-कभी ये चीज़ें हमें थोड़ा सा भगवान पे भी छोड़ देना चाहिए। हम लोग अपनी कोशिश कर रहे हैं कि भाई आप एक ही मंथ में कंसीव हो जाए, ठीक है, पर करना हमारे हाथ में है, देना ऊपर वाले के हाथ में है, ठीक है। तो आपको हिम्मत नहीं हारना है। हम दे तो ट्रीटमेंट इसीलिए रहे कि आप एक ही मंथ में प्रेग्नेंट हो जाए, पर कई बार दो महीने, चार महीने, छः महीने या इवन वन ईयर भी आपको लग सकता है, ठीक है। तो आपको कभी भी मन में ये निराशा नहीं लाना है कि चलो मैंने तो एक मंथ ट्रीटमेंट ले लिया लेट्रोजोल का और मेरी फ्रेंड को तो एक ही मंथ में कंसीव हो गया था, मुझे क्यों नहीं हो रहा, मुझे तो दो मंथ हो गए, मुझे तो तीन मंथ हो गए। तो ऐसा नहीं है, हर एक पेशेंट की बॉडी अलग-अलग रहती है, हर एक पेशेंट का पूरा केस हिस्ट्री अलग रहता है, तो हमको किसी और से कंपेयर नहीं करना है, ठीक है। तो लेट्रोजोल के साथ में जैसे कि लेट्रोजोल पाँच दिन या दस दिन के लिए देते हैं, इसके साथ में हम और भी अदर मेडिसिन चलाते हैं जैसे फॉलिक एसिड, मल्टीविटामिन, ब्लड की कमी हो रही है तो आयरन सप्लीमेंट, ये सारी चीज़ें देते हैं ताकि हमारी जो प्रेगनेंसी है वो जल्दी से पेशेंट को प्रेग्नेंट हो जाए, पेशेंट प्रेगनेंसी लग जाए और अगर प्रेगनेंसी हो जाती है तो हमारे बेबी की ग्रोथ अच्छे से हो, जो हमारा एम्ब्रियो है वो अच्छे से ग्रोथ करे, उसके लिए भी अलग से सप्लीमेंट दे के रखते हैं। और जब भी आप लोग लेट्रोजोल टैबलेट का यूज़ करते हैं तो कोशिश करें कि आपका जो ओवुलेशन टाइमिंग रहता है, ओवुलेशन पीरियड रहता है, उन दिनों को आप टारगेट करें, साथ में रहे, रिलेशन बनाएं, तो आप एक महीने में भी कंसीव कर सकते हैं। मेरे बहुत सारे पेशेंट हैं जिनने वन वन मंथ में भी कंसीव किया है। आप फीडबैक हमारा कम्युनिटी पोस्ट में जाकर के देख सकते हैं। पर आपको थोड़ा पॉजिटिव रहना पड़ेगा, एक्टिव रहिए, सब काम करिए, अच्छा खुश रहिए, है ना, तो आप जल्दी से जो चाहेंगे वो सब कुछ पा सकते हैं। पर कई पेशेंट ऐसी होती है जो बस सिर पकड़ के बैठ जाती है, रोना बस मैडम नहीं हुआ, मैडम नहीं हुआ, तो इसमें कोई भी कुछ नहीं कर सकता है, थोड़ा सा हिम्मत आपको रखना ही पड़ेगा। तो आशा करती हूँ इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको संपूर्ण जानकारी दे पाई हूँ। धन्यवाद।